जो टिकॉन बोर्ड की तरफ जाते हैं, जो ड्राइवर बोर्ड की तरफ जाते हैं, और किस तरह से टिकॉन बोर्ड के जो सप्लाई वोल्टेज है, मदर बोर्ड से स्विच होकर टिकॉन बोर्ड तक पहुंचते हैं, और टिकॉन बोर्ड में बनने वाली जो सप्लाई होती है वो कौन सी होती है और वो किस तरह से बनती है वो सब कुछ आपको इस ट्रेनिंग में असानी से सिखाय जाएगा बहुत बढ़िया तरीके से उसके बाद फिर दूसरा जो होगा LED और LCD दोनों की ही जानकारी मिलेगी आपको पावर सप्लाई अलग-अलग से सिखाय जाएगा आपको टिकॉन बोर्ड बहुत विस्तार में सिखाय जाएगा और किस तरह से मदर बोर्ड पावर बोर्ड रिपेर होता है यहाँ पर पावर बोर्ड में निकलने वाले आउटपुट वोल्टेजिस की पॉइंट से कैसे चेक करोगे पीफसी सर्कीट किस तरह से होती है वो सब कुछ आपको सिखाया जाएगा इस ट्रेनिंग में पीफसी के मॉसपेट कौन से होते हैं वो सब आपको सीखने मिलेगा इस ट्रेनिंग में और उसके बाद सोनी में आने वाले फॉल्ट जो ब्लिंक कोड्स होते हैं जैसे टू टाइम, ट्री टाइम, फॉर टाइम, फाइट टाइम, सिक्स टाइम, सेवन टाइम, एट टाइम, नाइन टाइम, तैन टाइम तो यह सारे basic codes होते हैं वो कहाँ पर होते हैं और किस वज़े से आते हैं वो सब कुछ आपको यहाँ पर training में सीखने मिलेगा और वो भी circuit के साथ किस तरह से false diagnose करेंगे और उसको किस तरह से पैचानेंगे कि यह component कहाँ पर लगाए और यह सब कुछ आपको यहाँ पर जिस तरह complete जो training है हर वो चीज के जानकारी मिलेगी आपको जिससे आप यह टीवी रिपेर कर पाओगे आसानी से यहाँ पर आप देख सकते हैं हर जानकारी आपको लिख कर बताए जाएगी आपको जो LCD टीवी में आने वाले जो power sequence है उसके बारे में सिखाए जाएगा LED टीवी जो होती है उसके जो power sequence है वो सिखाए जाएगे और OLED टीवी इसके power sequence भी आपको इसी training में सिखने मिलेंगे और यह जो e-book है यह आपको free मिलेगी training लेने के बाद ताकि आप कुछ बच जाए तो इसी book में से पढ़ कर सीख सकते हैं कोशिस की है कि इसमें मैंने हिंदी में training की जो book है बनाने की कोशिस की है और इसे आप पढ़ सकते हैं और उसके बाद फिर अपनी knowledge को एक नई उचाई तक पहुचा सकते हैं ताकि जो मेरी training लेने वाले जित्ते भी students हैं जिस तरह से अभी काम कर रहें वैसे ही आप भी काम करोगे जब आप training ले लोगे और software कैसे होता है एक एक points अच्छे से सिखाया गया यह जो book है उसके अंदर सो हर वो जानकारी आपको मिल जाएगी इस training में किस तरह से bias programming होती है किस तरह से NAND IC का programming होता है किस तरह अगर जो आपके पास ऐसे ऐसे बोर्ड है जिसमें ना तो NAND IC आपको visible है जो निकाल के आप offline programming कर सको उसके लिए आप EMMC जो online programming है जो की बोर्ड के साथ कुछ wires जंप करके किस तरह से यह MMC data को read and write करेंगे वो सब आपको इस training में सीखने मिलेगा और कुछ boards available है market में जो shortcut आपको सिखाए जाएगा कौन सी supply ना मिले तो आप किस तरह से यह boards का use करके उन supplies को आप लगाएंगे और यहां पर आपको यह सब कुछ सीखने मिलेगा जैसे कि आप देख रहे हैं यहा आप panel booster board किस तरह से काम करता है हर एक voltages आपको सीखने मिलेंगे कैसे निकलते हैं इसमें से output voltage और उसको किस तरह से आपको perfect जो setting करनी है प्रिजेट से आप क्या voltage रखोगे इसमें कि आप panel booster जो output है जो आपकी panel के साथ connect करेंगे वो सब आपको सीखने मिलेगा जैसे कि आप दे सारे boards की आपको जानकारी मिलेगी इस training में और जो shortcut methods है जैसे कि अभी आपका TV स्टार्ट होता है बंद हो जाता है और कुछ देर चलने के बाद मतलब बंद हो जाता है या तो कुछ समय बाद आपकी light बंद हो जाती TV चालू रहता है आवाज चालू रहती लेकिन picture की light बंद हो जाती तो backlight protection किस तरह से आप disable करेंगे उसके हर एक जो shortcuts है आपको सिखाए जाएंगे हर एक ICS की detail के साथ यहां पर आप देख सकते हैं यह मेरी e-book में है already यह book आपको free में मिलेगी training लेने के बाद आप यह लेके जा सकते हैं free में आपको electronic book जो की आपको pen drive में मिल करेंगे यह फूरी technique इसमें लिखी हुई है हर एक ICS के साथ so diagrams or IC pin configuration सब कुछ इसी में है और किस तरह से कुछ type के faults होते हैं वो आप prepare करेंगे अगर जो आपके पास mapping के लिए service mode आप से नहीं खुल रहा है उस company का तो आप कैसे इसमें manually ठीक करेंगे कौन सी pin को आप connect करके ठीक करेंगे वो सब कुछ आपको इस training में सीखने मिलेगा और कुछ तरह के boards होते हैं जिसमें tick on board नहीं होता है 60 pin के non tick on जो panels होती है उसमें किस तरह से आप universal board fit करेंगे यह जो की बहुत कम logo को जानकारी है या तो मुझे नहीं लगता किसी को जानकारी है इसके बारे में इसको detail में सिखाया जाएगा practical तरीके से कि किस तरह से इस board में आप universal board fit कर सकते हैं सो यह सब कुछ जानकारी मिल जाएगी आपको पैनल की बहुत ही extraordinary जानकारी मिलेगी पैनल कैसे काम करता है किस तरह से सारे जो LVDS signal in होकर कॉफ में से किस तरह से यह picture बनत में जिस से picture आपको दिखती है यह सब कुछ आपको इस training में सीखने मिलेगा कितनी प्रकार की जो problems होती है जो gate lines से related और वो कैसी दिखती है वो सब कुछ आपको देखने मिलेगा यहाँ पर आपको यह पता चलेगा कि कौन से signal कौन से color को बता रहे हैं इसके बारे में यह मैं वो सब कुछ आपको सीखने मिलेगा gamma IC किस तरह से replace की जाती है और उसके faults किस प्रकार के होते हैं वो देखने मिलेगा यहाँ पर कुछ Sony के boards होते हैं जिसमें picture नहीं आती है कई बार आपकी जो fault होती है ऐसे दिखेगा आपको तो इसे आप किस तरह से repair करोगे main board में आने वा फॉल्ट वो सब कुछ आपको सिखाया जाएगा कि कॉफ की जो प्रॉब्लम साती है कि कॉफ में जो बाइपासिंग करना होता है कुछ वोल्टेजिस मिसिंग है यह सोचों की V on voltage इसमें मिसिंग है तो वो आप कैसे जंप करेंगे अगर आपके पास cop data अविलेबल नहीं है तो उसे किस तरह से करेंगे वो सब कुछ आपको इस training में सीखने मिलेगा किस तरह से यह wires आप जंप करोगे इसके बारे में है training में double image के problem कैसे ठीक करोगे आप वो सब कुछ आपको इस training में सीखने मिलेगा और double LVDS के आने वाले जो faults होते हैं वो किस प्रकार के होते हैं और उसे कैसे fix करोगे यह सब कुछ इस training में है हर एक problems का solution आपको इस training में दिखने मिलेगा और यह 176 page की book है आपको free दोस्तों 18 जून को जो एंदाबाद में training है यह मेरे workshop है मैं पहले workshop का आपको एरिया दिखा देता हूं और यह दिखा दो और जो training होगी आपको BIOS programming के बारे में अच्छा सिखाया जाएगा EMMC किस तरह से read write किया जाता है और किस तरह से NAND IC को read or write किया जाता है NOR IC किस तरह से read or write होती है यह सबी कुछ आपको इस training में सीखने मिलेगा उसके साथ हर company के जो motherboard है उसको repair करने की easy technique सिखाई जाएगी जैसे कि यह board है इसमें आने वाली जो problems है उसको किस तरह से आप perfect तरीके से ठीक करेंगे आप पर एक DC power supply है जिसके थूँ आपको बताया जाएगा कि कौन सी circuit कितने ampere खाती है और अगर जो आपके पास DC supply ना हो DC power supply तो आप current किस तरह से check करेंगे multimeter से वो सब आपको इस training में सिखाए जाएगा oscilloscope की बहुत अच्छी technique सीखने मिलेगी आपको जो कि इस पर भी हमारी खास training होगी जिससे की आप fault finding किस तरह से करेंगे oscilloscope के use से आपकी flash IC खराब है या नहीं है वो चेक करने के लिए भी oscilloscope का use कैसे होगा वो दिखाए जाएगा Ticon board जो है वो किस तरह से काम करता है वो सिखाए जाएगा आपको और complete उसकी training होगी किस तरह से इसका fault finding होता है और इसमें आने वाले कौनसे sections क्या काम कर रहे है और कौनसी IC क्या काम कर रही है और उसके आने वाले problems किस तरह से दिखेंगे वो सब आपको इस training में यहाँ पर एमदाबाद में सिखने मिलेगा जो की 18 जून को है इस मही ने और 18 जून को सुरू होगी यह 5 दिन की training है एमदाबाद में और किस तरह से universal board fit करोगे software के साथ आपको मिलेगा इस training में software भी मिलेंगे साथ में और किस तरह से universal driver board आप use करोगे और backlight किस तरह से arrange की जाती है universal driver board के साथ हम कैसे backlight को arrange करेंगे यह आपको इस training में सीखने मिलेगा इसमें किस तरह के arrangement होते हैं कि यह LED light parallel में होती है और series में होती है और series में हो तो क्या problems आएगी वो सब कुछ आपको इस training में सीखने मिलेगा और बार बार जो LED lights खराब हो जाती है उसको ठीक करने की तरकीब सिखा ही जाएगी इस training में universal board के complete software मिलेंगे आपको ticon board अच्छे से सीखने मिलेगा पैनल रिपैरिंग की अच्छी idea मिलेगी रिपैर करने की और panel matching LVDS cable matching LVDS cable किस तरह से काम करता है और panel matching किस तरह से की जाती है वो सब आपको इस training में सीखने मिलेगा और LVDS cable की जो wiring करते हैं हम अगर जो आपके पास LVDS cable ना हो same type का और इसको किस तरह से directly wiring करेंगे solder करके उसको भी आपको बहुत ही detail में सिखाया जाएगा किस तरह से panel match की जाती है और किस तरह से wiring होती है LVDS की तो ये training में हर वो चीज आपको सीखने मिलेगी जो की expert बनाने के लिए काफी होगी और ये एमदाबाद में जो training है वो 18 तारिक को होगी 18 तारिक 18 19 20 22 तक रहेगी ये training मल्टी मीटर से किस तरह से आप sorting दूर कर सकते हैं वो सीखने मिलेगा आपको एमपियर में रखके हम किस तरह से अगर जो कोई IC sort है उसको किस तरह से ठीक करेंगे वो आपको मल्टी मीटर के help से किस तरह से repair होता है वो चीज आइसी किस तरह से repair करोगे वो सीखने मिलेगा आपको और और भी बहुत कुछ है training में so एमदाबाद की training मेरे इसाब से आपको miss नहीं करने चाहिए क्योंकि expertise level को touch करने के लिए बहुत जरूरी training है ये 5 दिन की वो जो की ये workshop पे होगी